आत्मा बनकर बैठें अपने मस्तक सिंगासन पर यदि हम फरिष्टे स्वरूप की स्थिती में आ जाते हैं तो हमारा ये जीवन संसार के लिए वर्दान बन जाता है और फरिष्टे स्वरूप में रहने वालों के सिर पर स्वयम बाबा च्छत्र चाया बनकर रहता है उनके जीवन में यदि कोई वीगनाता है तो बाप दादा स्वयम उनकी सुरक्षा करने लगते हैं बहुत सुंदर बात है भगवान हमारी केयर करे वो हमारा ध्यान रखे तो आईए हम फरिष्टे बनने की ओर आगे बढ़ें हम अपने संपूर्ण फरिष्टे स्वरूप का अहवान करें और हमें अपना ये फरिष्टा स्वरूप बहुत इस पस्त अनुभों में आना चाहिए बहुत किलियर विज्वलाइजेशन होनी चाहिए और इसकी विज्वलाइजेशन का स्वरूप है कि मैं आत्मा समकती हुई जोती प्रकास की देहे में विराजमान हूँ और मुझसे चार ओर प्रकास की किर्णे फैल रही है इस तरह मैं हो गया डबल लाइट दूसरा डबल लाइट का अर्थ आत्मा जोती स्वरूप और मन भी पूरी तरह लाइट तो जब आत्मा संपूर्ण पवित्र बन जाती है जो वो बिलकुल लाइट हो जाती है मन बिलकुल हलका कोई बोज नहीं बेफिक्र बादस्वान इस्चिंत जीवन एक बल एक भरो से जीने वाले तब ये हमारा फरिष्टा स्वरूप पर तक सोता है फरिष्टा अर्थावत जो निरंतर योग युक्त हो जिसके चित में सभी के लिए कल्यान की भावना सुब भावनाएं भरी हुई हों जो इज सादोई जिरना नफरत तेरे मेरे सब से परे होगे हों जो बेलकुल आत्मिक स्वरूप में स्थित होगे हों इसलिए चाहे बहन फरिष्टा बने चाहे भाई फरिष्टा बने दोनों के लिए एक ही सब्द प्रियुक्त है फरिष्टा न की फरिष्टी इसका अर्थ है जो नरोड नारी के भान से उपर उठ ले वे फरिष्टे हैं जिनके पैर इस धर्ती को टच नहीं कर रहे हैं वे फरिष्टे हैं अर्थात जो इस अंसार के आकर्षन से उपर उठ चुके हैं जिने इस अंसार का कोई भी फ्लोभन अपनी और खीचता नहीं है वे फरिष्टे हैं तो आईए हम इस वर्दानी स्वरूप को धारन करके ही संसार का कल्यान करें क्योंकि इसे स्वरूप के द्वारा हमें सारे संसार को संदेश भी देना है और स्रेश्ट वाइब्रेशन्स भी देने हैं क्योंकि कई सारे धर मैसे हैं जो केवल फरिष्टों में ही विश्वास करते हैं उनमें भावनाय रखते हैं वो भगवानादी की बात नहीं जानते न उसका उन्हें ज्ञान है वो केवल फरिष्टों की हिमान्यता रखते हैं तो हम अपने फरिष्टे स्वरूप के द्वारा भविश्च में इन सभी आत्माओं को इश्वरी ये संदेश देंगे, मुक्ती का संदेश देंगे, घर जाने का संदेश देंगे तो आईए हम बहुत तक परता से अपने इस स्वरूप को बढ़ाएं, देखा करें अपना ये स्वरूप, अपने साम में थोड़ी दूरी पर खड़ा हुआ हमारा संदूर फरिष्टा स्वरूप हम उसका अहवान करें, आजाओ, है मेरी संपन स्वरूप, आजाओ, तुम्हारी बहुत ज़रूरत है और हम चलें अपने इस महान स्वरूप की स्थिती में निरंतर आगे बढ़ते चलें, लेकिन हम अपनी भावनाओं को भी चेक करते चलें तो आज सारा दिन बहुत अच्छीतर है, फरिष्टे स्वरूप का अभ्याद करना है, हर गंते में एक बार अपने इस तेजस्वी स्वरूप को देखना है और ग्लोब पर खड़े होकर सारे संसार को, संपोल प्रकरती को, पवितरता के और सक्तियों के वाइब्रेशन्स देने हैं तो सारा दिन बार-बार अभ्यास करेंगे, मैं पवित्रता का फरिष्टा हूँ, मैं मास्टर सर्व सक्तिवान फरिष्टा हूँ, गलोग के उपर हूँ, और मुझसे चार और पवित्र वाइब्रेशन्स फैल रहे हैं.